माननिय विनायक इंग्ले गुरुजी को जनम दिन पर धेर सारी शुपकाम नाए डब्लु एच नूज वाडी नाकपूर एक शिक्षक विनायक इंग्ले गुरुजी आप सोच रहे होंगी कि आज शिक्षक दिवस्तो नहीं है तो फिर एक आदर शिक्षक को क्यों याद किया जा रहा है दरसल गलती आपकी नहीं है हमारी प्रता की है परंपरा की है हम क्या करते हैं कि किसी एक दिन किसी बात को याद कर लेते हैं और फिर साल बर भूल जाते हैं पंदर आगस्त या 26 जन्वरी को ठोक के भाव राष्ट्र भक्ति के गीत एक साथ सुन लेते हैं बस हो गया राष्ट्र पिड़िव हिंदी के लिए हिंदी दिवस संस्क्रत के लिए संस्क्रत दिवस शिक्षक के लिए शिक्षक दिवस असलियत तो यह है कि आदर्श और शिक्षक इन दोनों को साल बरे याद किया जाना चाहिए मैं आज एक ऐसे शिक्षक की बात करने जा रही हूँ जो अपने शिक्षक पेशे से आखरी तक बच्चों को शिक्षा देने में ही अपना आध्य करतव्य मानते है वह शिक्षक है वाना डोंगरी हिंगना के विनायट इंगले गुरुजी सबी मुने गुरुजी कहकर ही पुकारते है शिक्षक के साथ सा समा सेवा में रूची रखते है वो राजनीती में भी बड़ी दिल्चस्पी है उने इंगले गुरुजी का एक ही लक्ष है केवल दबे कुछले लोगों को न्याय दिलाना कोरुना की जंग भी इंगले गुरुजी जीत सुके है अब आगे का पूरा आयुष्य केवल बहुजन समाज के गरीब लोगों की सेवा में देने का मन बनाया है गुरुजी को कोई मुहम आया नहीं है जीना है समाज के लिए मरना है समाज के लिए गुरुजी का 29 जनवरी को जनम दिने उन्हें धेर सारी बधाई गुरुजी का परीचय विनायक इहले वर्दा जीले के शहीद आश्टी के मूल निवासी है लेकिन बीते 30 वर्ष से वा वाना डोंगरी हिंगना नाकपूर के निवासी बने गुरुजी ने नहरू विद्याले हिंगना में शिक्षक रहे है अब वे सेवा निवरित्य हुए संत गार्गे माराज फांडेशन संस्थापक अध्यक्ष नाकपूर विस्ट्रिक्ट स्कूल कर्मचारी क्रेडिट को अपरेटी सोसाइटी नाकपूर के अध्यक्ष रह चुके है अब विद्यमान संचालक है अखिल भारतिय ग्रहाफ पंचायत विधर्भ प्रसिद्ध प्रमुक अंदश्रद्धा निर्मुलन समीती तालुका अध्यक्ष महराष्ट राज्य मराटी पत्रकार संग विधर्भ मास अचिव पदपर है साथ ही उन्हें पत्रकारीता में भी रूची है वे धैनिक सकाल के प्रतिनीदी है अपने कलम के माध्यम से गुरुजी ने अनेक समस्या को उजागर किया विनायक इंगले गुरुजी को डबलेश नियूस के और से जन्मद इनकी धेर सारी शुपकामना है हाँ आप भी कोई वेक्ति विशेस है तो आज इही डबलेश नियूस से संपर्क करे डबलेश नियूस पर ताजा अपडेट देखने के लिए लाइक करे सब्स्राइब करे खबर नोटिपिकेशन के लिए बेल आइकान अवश्य दबाए धन्यवाद झाल